नमस्कार दोस्तों, मिरना में सुमन्त और आज हम डिसकस करने वाले हैं एक बहुत ही important topic अपने एक सवाल के जरीए वो topic है watershed यहां पर समझेंगे कि आखिर watershed क्या है, watershed management क्या होता है, इस management में आखिर आता क्या है, करना क्या होता है और इनके उदाहरन क्या क्या है सवाल पढ़िये इस सवाल की कितने पाठ है पहला समझो कि यह सवाल आपके काम कहां आएगा UPSC Mains का जो paper 1 है GS1 है GS1 में पढ़ना होता है आपको जो जो जोग्राफी है उसके बारे में इसमें आपके पढ़ने होते हैं resources कौनसे resources जो आपके water resources है आपके mineral resources है उन सब के बारे में तो आपका जो water resource है उसके अंतरगत यह topic आएगा इस water resource को हम लोग manage कैसे करेंगे तो सवाल कह रहा है सवाल के part का समझे पहला part यह है क्या खिर watershed होता क्या है पहला part यह हो गया दूसरा part watershed प्रबंधन क्या होता है यह सवाल नंबर 2 हो गया तीसरा कह रहा है उताहरन देते हुए जो जल संसाधन प्रबंधन है उसमें इसके महत वपर चर्चा कीजिए ये इसका तीसरा पार्ट हो गया मतलब कि आपका जो उत्तर होगा आपके उत्तर में कम से कम तीन पार्ट तो होने चाहिए पहला पार्ट ये बताएगा कि आखिर वाटरशेड होता क्या है दूसरा पार्ट ये बताएगा कि वाटरशेड मैनेजमेंट क्या होता है और तिसरा पार्ट ये बताएगा कि इसका महत्व क्या है ठीक है अगर आप कुछ extra marks fetch करना चाहते हैं पाना चाहते हैं तो आप बताएंगे ये महत्व है ना महत्व में आप जो initiative है क्या क्या लिये गये हैं कदम हमारे देश के अलग अलग जगों जिसके महराश्टरा में लिय गया गया है है आपके जो अलग-अलग schemes है वो launch की गई है आपको चौथा बात add कर देना है कि आखिर हम लोगों को और क्या करना चाहिए way forward क्या होगा clear है तो ये आपका एक ideal उत्तर हो जाएगा ये आपका एक model answer हो जाएगा इस question का आपको बहुत ही बहतरिन marks मिलेगा अगर आप अपने उत्तर में initiative को भी add करते हैं तो क्योंकि आपको कह रहा है कि उधारन देते हुए ही समझाए ठीक है चलिए तो करते क्या है अपने हम उत्तर को लिखते हैं आप इस वीडियो को pause कीजिए इस question को attempt कीजिए फिर इसके आगे देखना शुरू कीजिए answer लिख करके ताकि आपको ज्यादा फाइदा होगा देखो answer लिखना मुश्किल काम है सब लोग नहीं लिख बाते आप लिखेंगे सब लोग पास भी नहीं होते है तो आपको तै करना है कि आप आईस बनना चाहते हैं या नहीं मेनत तो करने पड़ेगी हासे कीजा है रोके छोटे छोटे जो आपकी जल्धाराएं हैं वो मिल करके एक बड़ी जल्धारा में मिलती है तो ये जो पूरा जोग्रफिकल एरिया होता है उसको बोलते हैं watershed अब सर यही तो डिफिनिशन पढ़ा हमने था बेसिन का भी तो watershed और बेसिन में अंतर क्या हुआ दोनों में अंत होता है जहां से पानी धल धल कर एक छोटी water body में या बड़ी water body में मिलता है मालों की एक छोटा सा नाला जा रहा है नाले में एक धारा यहां से आएगी एक धारा यहां से आएगी यहां से आएगी यहां से आएगी तो आपके यह पूरा area हुआ इसको बोलते हैं catchment area ठीक है जो छोटा वाला catchment area है ये एक और catchment हो गया ये एक और catchment area हो गया ये ये तीनो catchment area मिल करके एक sub water side का निर्मान करेगा और ये अलग-अलग water side मिल करके एक बड़े water side का निर्मान करेंगे अब ये जो water side है ना ये water side मिल करके basin का निर्मान करेगा मतलब की water side से मिल करके basin बनता है basin जो है ना वो water side का बड़ा part है समझके अंतर दोन में क्या होता है तो ये हो गया काम आपके prelims का जैसे कि जो धाराएं है मिल मिल करके नदी बनाएंगी जो आपका तालाब है वहाँ पर जा करके गिरेंगी पिसमेरे बात अब watershed boundary क्या होता है इस watershed के किनारे किनारे जो एक उचाई होती है जो divide बनाता है इस area को बाकी area से अलग करता है उसको बोलते हैं watershed boundary तो पर इक्जामपल देखो ये वाला ये जो आपको छड़ाएं दिख रही है ना ये है आपका watershed divide यहाँ पर की जो नदीया होगी वो इसी area में आएंगी वो इस वाले water divide में शामिल नहीं होगी वैसे हैं यहाँ पर वाला जो area नदीया है वो इसी area में रहेंगी मतलब कि पहला watershed ये हो गया दूसरा watershed ये हो गया आपका तीसरा watershed समझ गया तो जो boundary होता है वो अलग-अलग watershed को अलग करता है इट follows the highest ridge line around the stream channel समझ गया यहाँ पर watershed क्या होता है, watershed divide क्या होता है अगला हमारा topic है कि आखिर watershed management क्या होता है watershed में जो resources हैं सुनना, watershed में जो resources हैं क्या-क्या होता है वहाँ पर आपका होता है पहला तो water ही होगा, है ना, water होता है, वहाँ पर पेड़ लगे होते हैं, नदिय किनारे, मिटी होती है तो इन सब को ढग से manage करना वो कहलाता है watershed का management इसको manage करना, उसको conserve करना कि मिटी भाके न चली जाए, जो आपका पेड़ है वो अगर काट देंगे तो मिटी धिली हो जाएगी और फिर उससे water जो swell रोजन है बढ़ जाएगा, है ना, तो करता क्या है कि जो runoff है उसको prevent करता है, runoff क्या होता है, runoff का मतलब ये होता है कि पानी जब बसात होती है जमीन पर, तो जमीन पर ढ़लान होने के कारण वो नीचे की और गिरती है पानी, है ना, जब पान नीचे की और गिरता है तो अपने साथ मिटी को घुलाता हुआ चलता है, तो उसको बोलते ह रन आफ अगर हम लोग रन आफ को रोक देंगे तो मिट्टी जो घुल-घुल के नीचे जा रहा है वो रुख जाएगा है ना जो स्वाइल उडजन है वो कम हो जाएगा तो हम करते क्या है रन आफ को हम लोग प्रिवेंट करते हैं और ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करते ह कियों sir, groundwater रहेगा तभी तो कुए में तलाब में पानी रहेगा तलाब होता क्या है? तलाब ये होता है, ये जो पानी का layer देख रहे है ना, ये actually उस area में water का layer है, अगर water का layer नीचे गिरेगा, तो जो तलाब में जो layer है ना वो भी नीचे गिर जाएगाjos बट, broad sense में जो watershed conservation है, इसमें conservation भी आता है, regions मतलब कि उसको धीरे धीरे फिर से उगाना भी आता है, और उसका सही इस्तेमाल तीनों आता है, मतलब कि natural resource और human resource दोनों का सही से इस्तेमाल करना यह सब आपके watershed management में आता है सर परस example दीजिए ना, लीजिए सर, यहाँ पर आपको हम देते हैं example के जरे समझाते हैं, जैसे कि आप जो agroforestry है, उसको promote करेंगे, soil conserve करेंगे, जो plant वहाँ पर है लगाएंगे ताकि आपको जो fuel है, fodder है, fiber needs है, वो सब पूरा हो सके, जो slope है ना, उसको stabilize करेंगे, ताकि वहा आपके water harvest system है, वो आपर बनाएंगे ताकि आपका water recharge हो जाए, तो हम देखेंगे, तुरनत इस लाट बर दुवारा आएंगे, हम लोग देखेंगे कि आखिर किस तरह से हम लोग watershed का इस्तेमाल कर सकते हैं, sustainable development के लिए, यहाँ पर पूछ नहीं रहा है इस question में वैसा, इस question मे कहां पूछ रहा है, मगर अगर सवाल ऐसा पूछ दे, कि watershed management का क्या इस्तिमाल हो सकता है आपके sustainable development goals को हासिल करने में, समय बाद, ऐसा question आतो सकता ही है, अराम सा सकता है ऐसा question, तो अगर ऐसा question आये तो हमको वो वालान से लिखना पड़ा है, जो भी देखा था हमने, वहाँ तो क्या है, significance क्या है, हमको पता है कि भारत का जो 68% जो हमरे cropped area है, वो rain fade है, वो बारिश पर आधारित है, अब बारिश हुई, तो वहाँ पर सचाह हुई, नहीं हुई तो नहीं हुई तो करें क्या, जो हमारे watershed है, जो नदिया हमारे आसपास बह रही है, अगर हम उस नदि management के जरिए, जो वो पानी है, वो हमको लाना है, खेतों तक, क्या होगा, जो irrigation है, देखो धान से कैसे बनता है flow chart, irrigation है, irrigation हुआ, तो जो crop की productivity है, productivity है, वो बढ़ गई, चुकि productivity बढ़ गई, तो जो production है, जो पैदावार है, वो बढ़ गया, इसके बढ़ने से क्या होता है, production के बढ़ने से, जो आपका अनाज का supply है, ठीक है, supply जो है, आपके market में, वो बढ़ जाएगा, चुकि supply बढ़ रहा है, तो जो दाम है, वो घटेगा, अगर दाम घट रहा है, तो जो गरीब हैं, गरीबों को अनाज मिलेगा, मतलब की, affordable, affordable food का हमरा जो सपना है, वो हाँ प food security है, यह हम achieve कर पाएंगे, समझे, तो जब आप अपने उतर लिखते हैं, तो अगर आप इस तरह से फ्रॉच्ट बना देंगे ना, तो आपका अंसर दूसरों से अलग हो जाएगा, आपको फिर ज्यादा marks मिलेंगे, आपका जो watershed management है, उसके जरीए हम लोग जो सूखा है, और बाढ़ है, दोनों से लड़ सकते हैं, for example, जो interlinking of river है, नदियों को जोड़ना, ये भी water shed management के अंतर गथी आता है, वहाँ पर अगर हमने एक बाढ़वाली नदी और एक सूखे वाली नदी को जोड़ दिया, तो क्या दोनों जगह पर आएगा बाढ़वाली नदी का, water shed management के जरीए हम लोग grown water को recharge कर सकते हैं, उसको pollute होने से बचा सकते हैं, और अगर वो आपका water shed दो country के बीच में share करता है, for example, Victoria jheel, याद हमने बताया था हम आपके जरीए, जो Victoria jheel है न आफरिका में, वो दो तीन country के बीच में share किया जाता है, तो उसको भी हम ढग से manage कर पाएंगे अगर हमने water shed management किया तो, तो सवाल के अभी तक हमने तीन पार्ट को address कर दिया, पहला water shed, क्या होता है ये बता दिया हमने, water shed management क्या होता है हमने ये बता दिया और इसका जो महतु है वो बता दिया, अब महतु बताते टाइम हमको देना था example, initiative का, for example, जो राले गा सिंधी महराष्टा में पड़ता है, ये पहले सूखा गरसित था, अब क्या है, यहाँ पर water shed को manage किया गया और अब ये गाउं water surplus हो गया है, यहाँ पर अनाज, crop अराम से लगते हैं, उगते हैं, और काफी अच्छे पैदावार होती है, economic activity काफी अच्छी हो गई है, और गा है, वहाँ पर लिए गई है, यहाँ पर नहरे खुदवाई गई है, तो कई सरे आपके जो इनिशेटिव है, वो लिए गए है, गौर्वर्मेंट ने लॉंच किया है, जल करांतिय भियान और जो प्रदान मंत्री KSY है, क्रिश जय उजना है ना, इसको भी उन्होंने लॉं इसेड़ मनेजमेंट को हम कैसे इस्तमाल कर सकते हैं, एज टूल फूर सस्टनिवल ड़लपमेंट, तो क्या करेंगे आप, यहाँ पर आप बताएंगे कि लैंड की प्रदक्टिविटी को इन्क्रीज करने के लिए हम क्या क्या कदम उठाएंगे, जो यूजेबल वाटर है, मतलब इस्तमाल करने योग या पानी जो है, इसका सप्लाई बलहाने के लिए हम क्या क्या करेंगे, फिर बात आती है, कि जो फ्लड से डैमेज होता है, उस डैमेज को कम करने के लिए आप क्या करेंगे, वाटर कॉलिटी को इंप्रूव करने के लिए आप क्या करेंगे, झाल झाल